हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट मुंह में घुल जाने वाली मिठाई। इस मिठाई को मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ कि इसका टेक्सचर कैसा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही सॉफ्ट मिठाई बन के तैयार होती है और इसे मैंने घर के सामान से बना के तैयार किया है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस मिठाई की रेसिपी को देख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने ले लिया है एक कप आटा। तो फ्रेंड्स, आप घर का कोई कटोरी कप सेट कर सकते हैं मेजरिंग के लिए। मैंने यहाँ कप से नाप के लिया है और ये गेहूं का आटा जिसे मैंने अच्छे से पहले ही छान लिया है। अब इसे मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और जिस कप या कटोरी से आप गेहूं का आटा लीजिएगा उसका आधा, यानी आधा कटोरी या आधा कप आपको बेसन डाल देना है। इससे मिठाई में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको हम छान लेंगे क्योंकि बेसन को मैंने छान के नहीं लिया था। छानने से इसमें एयर जनरेट हो जाता है और बहुत ही अच्छी हमारी रेसिपी बनती है। तो बेसन को छान के ही यूज करें तो ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट आता है। तो फ्रेंड्स, अब हम डालेंगे इसमें देसी घी, जिससे मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होगी। तो आप जिस कप या कटोरी से गेहूं का आटा लिए हैं उसी कप या कटोरी से आधा कप या आधा कटोरी सेमी मेल्टेड घी ले लीजिएगा और इसमें तीन चम्मच डाल के अच्छे से हाथों से क्रम्बल करते हुए मिक्स कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं किस तरीके से मैं इसे क्रम्बल करते हुए मिक्स कर रही हूँ। तो इसका मोयन जैसे बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, अब ये गेहूं का आटा और जो बेसन हमने लिया है घी के साथ अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। कलर भी आपको हल्का सा चेंज लग रहा होगा। अब हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे और इसमें इस आटा को डाल देंगे और एकदम लो फ्लेम पे इसे भूनेंगे। बिल्कुल आप यहाँ घबराइएगा नहीं, आराम से इसको भूनिएगा। फ्लेम को बिल्कुल हाई मत करिएगा। जितना धीमी आंच पे इसको भूनेंगे उतना ही बढ़िया ये मिठाई बनके तैयार होगी। और फ्रेंड्स, लास्ट का रिजल्ट देखेंगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि गेहूं के आटे से इतनी स्वादिष्ट मिठाई बन सकती है। तो हल्का हल्का अब इसका कलर चेंज हो रहा है, इसमें अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। ये देखिए, कलर हल्का सा चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे घी। तो घी जिसमें से हमने तीन चम्मच लिया था उसी घी को डाल देना है। यानी टोटल मेजरमेंट बता दूं तो आधा कप घी मैंने इसमें यूज किया है। आप चाहें तो थोड़ा सा ज़्यादा घी यूज कर सकते हैं क्योंकि जितना इसमें घी डालेंगे उतनी ही अच्छी ये मिठाई बनेगी। लेकिन मैं हेल्थ को भी ध्यान में रखते हुए और गर्मी का भी टाइम है, इसलिए मैंने इसमें आधा कप घी डाल के इसको अच्छे से भून के अब तैयार कर लिया है। और गैस का फ्लेम मैंने अब बंद कर दिया है। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद दो मिनट इसे कंटिन्यू मिक्स करना है ताकि नीचे से ये जले नहीं। और इसके बाद अब हम इसमें दो चम्मच डाल देंगे मिल्क पाउडर।
मिल्क पाउडर की क्वांटिटी आप और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, जैसे मैंने दो चम्मच डाला तो आप चार चम्मच डाल सकते हैं। इससे इसके टेस्ट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आएगा, इसमें मावा का फ्लेवर आएगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी आटा गर्म ही था, गर्म आटे में ही दूध पाउडर को आप डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। यहाँ हमने ले लिया है आधा कप मिश्री। तो फ्रेंड्स, मिश्री को मैंने क्रश कर लिया है, इसे मिक्स जार में डालेंगे और ये धागे वाली मिश्री है तो धागा वगैरह आपको पहले निकाल लेना है, फिर इसको पीस के फाइन पाउडर बना लेना है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ मैंने इलायची भी पीस लिया है, जो वीडियो में दिखाना मैं भूल गई थी, ये देखिए। तो इलायची बहुत अच्छे से पीसी नहीं है, आप चाहें तो इस स्टेज पर इस पाउडर को छान सकते हैं। और मैंने आधा कप इसमें मिश्री लिया है, तो आप एक कप चीनी या पौना कप चीनी, बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं तो एक कप चीनी नहीं तो पौना कप चीनी इसमें डाल सकते हैं। मैंने मिश्री लिया था आधा कप, तो फ्रेंड्स ये जो मिश्री पीसने के बाद ज़्यादा बन जाती है, तो यहाँ देख सकते हैं आधा कप मिश्री, यहाँ पौना कप पाउडर इसका बन के तैयार हो गया है। तो अब चलते हैं हम गैस की तरफ और एक चम्मच इस जार में भी है जिसे धुल के हम पानी जब ऐड करेंगे उसमें डाल देंगे। तो गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा लिया है, इसमें मिश्री का पाउडर डाल देंगे। तो जिस कप या कटोरी से आपने गेहूं का आटा लिया है उसी से आपको ये मिठास का भी मेजरमेंट करना है। जैसे मैंने मिश्री यूज किया है, आप चीनी इसके जगह यूज कर सकते हैं बिना पीसे। तो इसे पैन में मैंने डाल के धीमी आंच पर छोड़ दिया था, कम से कम पाँच मिनट लगा है। आप देख सकते हैं जहाँ थोड़ा इसे आंच ज़्यादा मिल रही है वहाँ से ये मेल्ट होना शुरू हो गया है और नीचे से देख सकते हैं हल्का हल्का इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो फ्रेंड्स थोड़ी देर इसको इस तरीके से पकाने के बाद अब हम इसे मिक्स करते हुए पकाएंगे ताकि चीनी एक जगह या मिश्री जो भी आपने लिया है वो जले नहीं। तो इस तरीके से कंटिन्यू मिक्स करेंगे और इसमें जो अभी गांठें दिख रही हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं। ये जो बड़ा बड़ा आपको दिख रहा है ये इलायची का छिलका है फ्रेंड्स, इसे हम बाद में निकाल देंगे। तो देख सकते हैं अब ये पाउडर बहुत अच्छे से मेल्ट हो चुका है, कलर भी चेंज हो चुका है। तो फ्रेंड्स इससे ज़्यादा इसके कलर को डार्क नहीं करना है, नहीं तो मिठाई का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा। और अब हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। जिस कप से हमने आटा लिया था उसी से एक कप पानी डाल देंगे और इसे इस तरीके से मतलब फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे कंटिन्यू स्टर करेंगे। तो अभी देख सकते हैं ये थोड़ा सा आपको स्टिकी जैसे दिख रहा है, लेकिन जैसे जैसे ये पकेगा ये मेल्ट हो जाएगा। यहाँ एक बात और ध्यान रखिएगा कि अगर जो आप चीनी मेल्ट कर रहे हैं तो उसमें आधा कप पानी डालिएगा, क्योंकि अगर जो आप इसे कलर नहीं चेंज करते हैं, सिर्फ चाशनी बनाते हैं, जैसे नॉर्मल चाशनी बनाते हैं।
एक कप चीनी के साथ आधा कप पानी डालिएगा, क्योंकि वो चीनी बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगी और ख़ुद का पानी भी रिलीज़ करेगी। तो फ्रेंड्स, अगर जो इस तरीके से हम बना रहे हैं तो पानी ज़्यादा लगता है, क्योंकि जब हम पानी डालते हैं तो फिर से चीनी को मेल्ट करना पड़ता है। जैसे आपने देखा कि ये बहुत ज़्यादा स्टिकी था, तो इसे उतना पकाना है कि इसमें हल्का सा एक तार बने। तो ये मतलब पकाते टाइम आपका पानी जो है एक कप डाले हैं तो वो आधा हो जाएगा। देख सकते हैं चाशनी कितनी कम है, तो हमने यहाँ इसको छान लिया है, क्योंकि हमने इसमें इलायची जो पीसा था उसके छिलके को निकालना था, इस वजह से मैंने यहाँ छान लिया है। और छान के इस जो हमने पहले आटा को भून के रखा था इसमें डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, मतलब एक मिनट में बहुत अच्छे से ये आटा तो पहले ही भुना हुआ है, चाशनी भी हमने परफेक्ट मेजरमेंट से डाला है, तो ये इसको पकाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। और देख सकते हैं कोई कह नहीं सकता कि इसे हमने आटे से बना के तैयार किया है, लग रहा है कि हमने दूध को जलाया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ देखिए, ये काम आपको पहले कर लेना है। जिस बर्तन में आपको सेट करना है उसे घी से ग्रीस कर लीजिएगा, नहीं तो मिठाई ये बहुत जल्दी सेट होने लगती है। तो अब मिठाई को इस बर्तन में डाल के अच्छे से हम स्पैचुला से दबाते हुए बिल्कुल बराबर कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया ये दानेदार मिठाई बनके तैयार होती है। स्पैचुला या कटोरी के नीचे वाला जो हिस्सा होता है उससे आप दबाते हुए अच्छे से इसको फ्लैट कर लीजिएगा। तो अब मैंने यहाँ इसको बिल्कुल बराबर कर लिया है। तो अब हम इसे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए ऐसे फ्रिज में रख देंगे। और फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे नॉर्मल बाहर भी रख सकते हैं, ये बहुत जल्दी सेट हो जाएगा। तो अब यहाँ मैंने 15 मिनट बाद फ्रिज से निकाल लिया है। देख सकते हैं मिठाई बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे निकालेंगे। तो निकालने के लिए आप नाइफ़ की हेल्प से साइडों को छुटा लें या स्पैचुला से इस तरीके से, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, इस तरीके से आप साइडों को छुटा सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरीके से आप चारों तरफ कर लेंगे तो मिठाई बहुत आराम से निकल जाएगी। या तो अगर जो आपके पास प्लास्टिक का कोई बर्तन है उसमें आप जमाएंगे तो बिल्कुल मतलब ऐसे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत ईजिली प्लास्टिक से ही निकल जाता है। तो यहाँ थोड़ा सा हम टैप टैप करते हुए मिठाई को निकाल लेंगे। ये देखिए, बहुत ही शानदार हमारी मिठाई सेट हुई है। तो यहाँ जो बटर पेपर हमने लगाया था वो बर्तन में ही चिपका है। तो अब हम इसे सीधा कर लेंगे इस तरीके से और इसे मन चाहे शेप में काट लेते हैं। काटने के टेक्सचर से ही आपको लगेगा कि मतलब हमारी ये मिठाई जो है कितना स्मूथ और सॉफ्ट बनी है।
ये देखिए, बीच से पहले हम काट लेते हैं। आप चाहें तो इसे चौकोर पीस में काट लें या Barfi आकार में काट लें। मैं इसे थोड़ा सा कलाकंद जैसा रहता है उस तरीके से पतले पतले स्ट्रिप में इसको काट के तैयार करूँगी। तो ये देखिए, तो फ्रेंड्स यहाँ मुझे काटने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है क्योंकि प्लेट का जो साइड वाला हिस्सा है वो ऊंचा है, तो नाइफ़ नीचे तक अच्छे से एक साइड से नहीं जा पा रहा है जिधर से मैं पकड़ी हूँ। तो ये देखिए, इसका टेक्सचर देख लीजिए, बहुत ही शानदार ये मिठाई बनके तैयार होती है। जिस तरीके से मैं बताई हूँ कि अगर जो आपको नॉर्मल चाशनी बनाना है तो आप एक कप चीनी के साथ आधा कप पानी डालिएगा। और अगर आप चीनी या मिश्री का कैरेमल बना के मिठाई बनाते हैं या चाशनी बनाते हैं तो जिस तरीके से मैं पानी का यूज की हूँ उस हिसाब से आप पानी डालेंगे तो मिठाई बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने इसे प्लेट में रख लिया है और इसे अब पिस्ता, बादाम और शुगर बॉल से डेकोरेट कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ चांदी वर्क से भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। खाने में तो स्वाद वही रहेगा, देखने में थोड़ी सी मिठाई और अच्छी लगने लगती है, इस वजह से हम इसे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट वगैरह से गार्निश कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं मिठाई को तोड़ के दिखाती हूँ कि हमारी मिठाई कितनी अच्छी बनी है, बिल्कुल चिपचिपी नहीं है, बहुत ही शानदार मिठाई बनके तैयार होती है। इस तरीके से आप बनाएंगे तो ये देखिए, मैं यहाँ मैश करके भी दिखाती हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई और साथ-साथ हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसमें घी डाला है तो कुछ लोगों को घी नुकसान नहीं करता। फ्रेंड्स घी मैं जो यूज करती हूँ वो गाय का घी होता है, वही घी यूज करती हूँ। तो फ्रेंड्स मिठाई की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री हरि।